हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में public revenue and sources of public revenue को डिस्कस करेंगे। तो public revenue क्या होता है? public revenue मतलब होता है गवर्नमेंट रेवेन्यू। इसको हम गवर्नमेंट, गवर्नमेंट रेवेन्यू के नाम से भी जानते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे क्या चीज़ें होती हैं, वो सारे सोर्सेज जिन सोर्सेज के थ्रू गवर्नमेंट को इनकम होती है, और वो इनकम किसके थ्रू होती है, किससे होती है, पब्लिक से होती है, उसी को हम क्या कहते हैं, public revenue. तो गवर्नमेंट की इनकम जिन भी सोर्सेज से होती है वो सारे सोर्सेज को ही public revenue कहा जाता है। डॉल्टन ने क्या कहा था? डॉल्टन ने कहा था कि अगर हम वाइडर सेंस की बात करें तो public revenue includes all the income और receipts which a public authority may secure during any period of time. तो अगर वाइडर सेंस में बात करें कि तो public revenue का मतलब वो सारी इनकम्स, वो सारी रिसिप्ट्स जो public authorities means government authorities secure करती हैं, रिसीव करती हैं during any period of time. लेकिन इस साल में उन्होंने जितनी भी रेवेन्यू इकट्ठा करी, जिन जिन भी सोर्सेज से इकट्ठा की, जो भी इनकम इकट्ठा की, वो सब क्या कहलाएगी, public revenue कहलाती है, राइट। अगर नैरो सेंस में बात करते हो तो सिमिलरली इन रेवेन्यू का जो भी रिसोर्स है, रेवेन्यू आने का, पैसा आने का जो भी रिसोर्स है, वो सब क्या कहलाता है, उन सबको हम गवर्नमेंट की यानी पब्लिक अथॉरिटीज़ की इनकम में इनकैलकुलेट कर लेते हैं, तो उसी को बोलते हैं public revenue, राइट। अब हम बात करते हैं sources of public revenue की। तो sources of public revenue क्या है, कहाँ कहाँ से पैसे आने वाले हैं गवर्नमेंट को। जब हमने कहा कि public revenue का मतलब होता है गवर्नमेंट की रेवेन्यू और जितने भी सोर्सेज, वो सारे सोर्सेज जहाँ से गवर्नमेंट को पैसे आएंगे वो सब public revenue का पार्ट बनेंगे। तो वो सोर्सेज कौन कौन से हैं जहाँ से गवर्नमेंट इनकम जनरेट करती है, जहाँ से वो रेवेन्यू पाती है। तो that is common method of raising resources from taxes, prices, fees, fines, penalty, gifts, grants, special assessment. ये सभी चीज़ें हैं जिनसे गवर्नमेंट को पैसे आते हैं, ठीक है। अब इनको बेसिकली हम कुछ पार्ट्स में डिवाइड करेंगे क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इसको फ्रेम कैसे करेंगे, इसको लिखते कैसे हैं, तो sources of public revenue को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। क्योंकि हमें भी अगर कोई नॉर्मल पर्सन से भी पूछा जाए कि गवर्नमेंट को इनकम का क्या सोर्स है, तो वो कहता है टैक्स। तो मेजर सोर्स तो टैक्स है, tax revenue जिसको हम कहते हैं। पर टैक्स के अलावा भी कुछ चीज़ें हैं जिनसे गवर्नमेंट को इनकम जनरेट होती है, रेवेन्यू होता है, उसको बोलते हैं non tax revenue. तो sources of public revenue को हम बेसिकली पहले क्या करेंगे, दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। यहाँ पे हम पूरा चार्ट देख लेते हैं जिसको हम यहाँ पे इस पूरे, इस पूरे स्टडी में कवर करेंगे। तो यहाँ पे क्या क्या है, दो सोर्सेज कौन कौन से हो गए। एक हो गया हमारा tax revenue, मतलब वो सारी चीज़ें जहाँ से, जहाँ जिस पर टैक्स इंपोज करके गवर्नमेंट रेवेन्यू जनरेट करती है। और दूसरा क्या हो गया, non tax revenue, जो रेवेन्यू तो है गवर्नमेंट के, पैसे तो जनरेट करती है लेकिन इन फॉर्म ऑफ टैक्स नहीं, कुछ और तरीके हैं, कुछ और सोर्सेज है, कुछ और एरिया है जिनसे वो गवर्नमेंट को इनकम जनरेट होती है, ठीक है। तो मेजर दो सोर्स हो गए, tax revenue and non tax revenue. Tax revenue में फिर हम करते हैं कि टैक्स मतलब कौन से, किस टैक्स से इनकम आ रही है। तो एक होता है हमारा डायरेक्ट टैक्स, जब हमें डायरेक्ट टैक्स से इनकम आती है। दूसरा होता है हमारा इनडायरेक्ट टैक्स। अब हम एक एक चीज़ को डिटेल में भी हम आगे पढ़ेंगे।
तो डायरेक्ट टैक्स में क्या क्या आता है, जैसे इनकम टैक्स हो गया, वेल्थ टैक्स हो गया, स्टेट टैक्स हो गया, ये सब क्या क्या आता है, डायरेक्ट टैक्स। तो जब इनसे पैसे आएंगे तो उसको क्या कहते हैं, tax revenue कहते हैं। तो डायरेक्ट टैक्स से भी इनकम आती है। दूसरा आ गया हमारा इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स में क्या आ जाता है आपका, जैसे जीएसटी हो गया, बेसिक कस्टम ड्यूटी हो गई, इंटरटेनमेंट हो गया, वैट हो गया, पहले सेल्स टैक्स था, है ना, एम्प्लॉय वो इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी है, तो ये सब चीज़ें सब कुछ आ जाती हैं आपकी इसमें, इनडायरेक्ट टैक्सेस में आ जाती हैं। लाइक तो यहाँ पे हो गया आपके tax revenue. तो चाहे इनडायरेक्ट टैक्स से पैसे आए चाहे डायरेक्ट टैक्स से पैसे आए, पैसे आपको आ रहे हैं टैक्स के फॉर्म में आएंगे तो उसको कहेंगे टैक्स से आने वाली रेवेन्यू। अब नॉन टैक्स से क्या आता है, तो नॉन टैक्स से तीन तरीके से आपको रेवेन्यू आती है, मतलब गवर्नमेंट को आती है। एक एडमिनिस्ट्रेटिव रेवेन्यू, एडमिनिस्ट्रेटिव मतलब एडमिनिस्ट्रेशन आपको रेगुलेट करने का काम, आपको ऑब्जर्व करने का काम, एडमिनिस्ट्रेशन का जो वर्क है उसकी वजह से जो रेवेन्यू आती है that is administrative revenue. अब एडमिनिस्ट्रेटिव रेवेन्यू के अलावा और क्या आ गया, प्रॉफिट ऑफ एंटरप्राइजेस। गवर्नमेंट की अपनी कुछ कंपनीज होती हैं, है ना, तो गवर्नमेंट की जो इंटरप्राइजेस हैं उसमें जब प्रॉफिट होता है तो वो भी गवर्नमेंट का प्रॉफिट हो गया, वो भी गवर्नमेंट की इनकम हो गई। तो दूसरा क्या हो गया, लेकिन वो टैक्स से तो नहीं हुई, तो इसलिए इसको नॉन टैक्स में रखा गया, तो that is profit of enterprise. और तीसरी क्या हो गई, गिफ्ट्स एंड ग्रांट्स। तो अगर जैसे आपको किसी ने गिफ्ट प्रोवाइड कर दिया, गवर्नमेंट को गिफ्ट दे दिया गया, कोई दूसरी कंट्री है उन्होंने कुछ गिफ्ट्स प्रोवाइड किए हैं, या कुछ फॉरेन एड्स आपको आए, कुछ ग्रांट्स आपको दे दी गई। जैसे मान लीजिए ऐसे होता है कि यूएसए के प्रेसिडेंट आए हैं और उन्होंने कहा कि आ, हमारी कंट्री में आए, विजिट किया और उन्होंने कहा कि हम इतने करोड़ का फंड डोनेट कर रहे हैं, तो वो भी तो गवर्नमेंट की इनकम हो गई, तो वो कहाँ पे आ जाएगी, गिफ्ट्स एंड ग्रांट्स में आ जाएगी। ठीक है, अब ये तो मेजर हो गया, तो मेजर सोर्स तो टैक्स हो गया, टैक्स में भी डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स हो गया। और दूसरा क्या सोर्स हो गया, non tax revenue हो गया, जिसमें हमारा एक एडमिनिस्ट्रेटिव हो गया, प्रॉफिट ऑफ एंटरप्राइजेज हो गया और गिफ्ट्स एंड ग्रांट्स हो गया। ठीक है, अब पहले तो ये समराइज हो गया, अब इसी को डिटेल में आप लिखेंगे आंसर फ्रेम करते वक्त। अब अगर हम बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव की, तो एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेशन से भी तीन तरीके से पैसे आते हैं। एक आता है फीस के थ्रू, है ना। फीस के थ्रू आने का मतलब कि जब गवर्नमेंट आप पे कोई फीस चार्ज करती है, जैसे कि आप कोई चीज़ कर रहे हैं, जैसे आपको लाइसेंस लेना है तो आप लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस लेना है तो आपको ड्राइविंग लाइसेंस की फ़ीस पे करनी है। आपको पासपोर्ट बनवाना होता है तो पासपोर्ट की फ़ीस आपको पे करनी पड़ती है, है ना। तो कोई जो सर्विसेज जब आप गवर्नमेंट के अवेल करने जाते हो कुछ सर्विसेज, तो उसके लिए आपको कुछ नॉमिनल चार्जेस पे करने होते हैं, फीस देनी होती है, तो वो फीस भी गवर्नमेंट के रेवेन्यू का पार्ट बनती है। इसके अलावा फाइन्स एंड पेनल्टीज़, तो जैसे आपका चालान कट गया तो वो फाइन हो गई ना, आपने रिटर्न सही टाइम पे नहीं भरा तो उसके लिए आपसे अलग से पेनाल्टी आप पे लगाई गई, तो ये जो फाइन और पेनाल्टी के फॉर्म में आपसे पैसे लिए जाते हैं वो भी क्या होता है, वो भी आपकी रेवेन्यू होती है, गवर्नमेंट की रेवेन्यू होती है। लेकिन ये जो फाइन्स या पेनाल्टीज़ होती हैं एक्चुअली ये सब ऐसे रेवेन्यू नहीं है जो रेवेन्यू के पर्पज़ से की जा रही है, मतलब हम इनकम कमाने के लिए आप पे ये सब नहीं लगा रहे हैं। इनका मेन रीज़न जो होता है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना होता है, ये रेगुलेशन पर्पज़ से लगाई जाती हैं। लेकिन हाँ, चूँकि ये लगाई जा रही है तो इनकम जनरेट हो रहा है, इसलिए ये सोर्स है।
और तीसरा हमारा आ जाता है स्पेशल असेसमेंट। स्पेशल असेसमेंट को ही हम कहते हैं बेटरमेंट लेवी, है ना। डिटेल में अभी हम आगे इसको डिस्कस करेंगे। तो ये मेजर सोर्स हो गया public revenue का। ध्यान रखिएगा पब्लिक बोरोइंग यहाँ पे पार्ट में नहीं आएगी, ठीक है। लोन लेना रेवेन्यू नहीं है, ठीक है। लोन जब हमारी रेवेन्यू शॉर्टेज होती है तब हम लोन पे जाते हैं। तो यहाँ तक हमारी सोर्सेज हो गई। अब हम बात करते हैं डिटेल में इनको। tax revenue की जब हम बात करते हैं तो tax revenue का क्या मतलब हो गया कि वो इनकम जो गवर्नमेंट रेज कर रही है, गवर्नमेंट गेन कर रही है, किसके थ्रू? टैक्सेशन के थ्रू, तो उसको हम कहते हैं tax revenue. तो टैक्सेशन क्या होता है? प्राइमरी सोर्स होता है इनकम का, जो मेजर सोर्स होता है गवर्नमेंट के रेवेन्यू का, गवर्नमेंट के इनकम का, वो होता है tax revenue. तो अल्फ्रेड ब्रूहल ने क्या कहा कि अल्फ्रेड ब्रूहल ने कहा कि टैक्स क्या है? टैक्स एक कंपलसरी कॉन्ट्रीब्यूशन है। कंपलसरी कॉन्ट्रीब्यूशन क्यों कहा गया कि अगर आप, आप इस स्लैब में आते हैं कि आप पे टैक्स लगना है, मान लीजिए आपकी 10 लाख की इनकम है और गवर्नमेंट के हिसाब से रूल है कि 5 लाख या 2.5 लाख से एक्सीड होते ही आप पे टैक्स लगना शुरू हो गया, तो अगर अब आप 5 लाख या 10 लाख रुपए कमा रहे हैं, इसका मतलब आप स्लैब में आ गए। अगर आप स्लैब में आ गए तो आप ये नहीं कह सकते कि अब मैं टैक्स नहीं दूँगा। भाई आप पे टैक्स लग गया, आप टैक्स दायरे में आ चुके हैं तो आपको टैक्स देना ही है। आप नहीं देते हैं और आप पकड़े जाते हैं तो आप पे पेनाल्टी भी लगेगी और टैक्स का अमाउंट भी आएगा और कई बार इम्प्रिजनमेंट के भी केसेस आ जाते हैं, आपको जेल वगैरह भी हो सकती है। इसीलिए क्या है कंपलसरी कंट्रीब्यूशन, अगर आप पे एप्लीकेबल हो गया तो, तो आपको देना ही देना है, है ना, कंपलसरी कंट्रीब्यूशन। बेसिकली टैक्स क्या होता है आप ये समझ लीजिए। टैक्स होता क्या चीज़ है? टैक्स जो गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट अपनी जियोग्राफिकल बाउंड्रीज़ के अंदर, गवर्नमेंट अपनी जियोग्राफिकल बाउंड्रीज़ के अंदर जो सिटीज़न हैं उन पे जो रेट लगाती है, उन पे जो चार्जेस इम्पोज करती है, वही टैक्स कहलाता है। सिटीजन्स पे लगाए जाने वाला चार्ज है ना, वो क्या कहलाता है आपका टैक्स कहलाता है। एक कंपलसरी कंट्रीब्यूशन को आपको जो कंट्रीब्यूट करना है, जब गवर्नमेंट अपने सिटीजन से कुछ फिक्स अमाउंट कंट्रीब्यूट करवाती है इन कंपलसरी फॉर्म एक क्राइटेरिया के बेसिस पे, तो उसी को हम क्या कहते हैं, टैक्स कहते हैं, ठीक है। तो टैक्स क्या हो गया, कंपलसरी कंट्रीब्यूशन होती है, जो क्या होती है हम कहते हैं इसे कंट्रीब्यूशन कहें या पेमेंट कहें, जो गवर्नमेंट को सपोर्ट करने के लिए होती है, पब्लिक पर्पस के लिए होती है, सोसाइटी के वेलफेयर के लिए होती है। ये क्या कहते हैं, रेवेन्यू को रेज करती है, है ना, सर्टेन एक्टिविटीज़ के थ्रू। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, सोशल ऑब्जेक्टिव को प्रमोट करना, रेवेन्यू भी जनरेट करे और रेगुलेशन को भी मेंटेन करे। जैसे आपने फीस और फाइन्स को देखा था तो वो बेसिकली रेगुलेशन पर्पस के लिए था, तो दैट इज टैक्स, ठीक है। अब हम बात करते हैं डिटेल में, टैक्स मतलब क्या हो गया, ये तो है। अब टैक्स भी दो तरीके से होता है, एक डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, डायरेक्ट टैक्स का मतलब जब टैक्स जिस पे इम्पोज किया जा रहा है और उसी पर्सन को कलेक्ट करना पड़े, मतलब मैंने आप पे टैक्स लगाया और टैक्स का अमाउंट भी आप ही को देना पड़े, आप वो किसी और पे शिफ्ट ना कर पाए, तो दैट इज डायरेक्ट टैक्स। तो डायरेक्ट टैक्स में imposed and collected directly from a person on whom, on whom it is legally imposed, जिस पे लीगली इम्पोज किया गया, लीगली आप देने के लिए एलिजिबल है, तो जिस पे लगाया गया उसी पे चार्ज भी हो रहा है, उसी से कलेक्ट भी हो रहा है, तो उसी को हम कहते हैं डायरेक्ट टैक्स। जैसे इनकम टैक्स, इनकम टैक्स आपने इनकम कमाई है तो टैक्स भी आप ही पे करेंगे। आप ये नहीं कहेंगे कि मेरी इनकम है टैक्स आप किसी एक्स पर्सन से ले लीजिए, नहीं, आप पे लग, आपकी इनकम है, आप टैक्सेबल हो तो टैक्स भी आप ही पे करोगे, है ना, दैट इज डायरेक्ट टैक्स। तो जो डायरेक्ट टैक्स होता है वो बर्डन क्या होता है, जिस पर्सन पे लगता है उसी पर्सन को पे करना पड़ता है, वो किसी को शिफ्ट नहीं कर सकता है। जैसे इनडायरेक्ट टैक्स की ये, अ, सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स होती है कि इनडायरेक्ट टैक्स में क्या होता है, टैक्स बर्डन को शिफ्ट किया जा सकता है, लगा किसी और पे, पे कोई और करेगा। लेकिन, अ, जो डायरेक्ट टैक्स होता है वो उसमें क्या होता है कि जिस पर टैक्स लगाया जाता है पेमेंट भी उसी को करनी पड़ती है, टैक्स बर्डन को शिफ्ट नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये कंप्यूट किया जाता है कैपेबिलिटी के बेसिस पे, जो जितने को पे करने के लिए, जितने की पे करने के लिए कैपेबल है वो उतना पे करेगा, है ना। आप ज़्यादा अमाउंट कमाते हो, ज़्यादा इनकम कमाते हो तो ज़्यादा टैक्स लगेगा, कम कमाते हो तो कम लगेगा। Higher the capability paying the higher will be tax, ज़्यादा कैपेबल हो तो ज़्यादा टैक्स दोगे, राइट। अब हम बात करते हैं डायरेक्ट टैक्स कितने तरीके के होते हैं। तो जैसे आप एग्जाम्पल में लिखेंगे, टैक्स की मीनिंग लिख दिए, डायरेक्ट टैक्स की मीनिंग लिख दिए, अब डायरेक्ट टैक्स के टाइप्स भी लिख दिए, इनकम टैक्स हो गया, वेल्थ टैक्स हो गया, कॉर्पोरेट टैक्स हो गया, कैपिटल गेन टैक्स हो गया, गिफ्ट टैक्स हो गया, स्टेट ड्यूटी हो गई, ट्रांसफर टैक्स हो गया, ये सारे के सारे डायरेक्ट टैक्स के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं डायरेक्ट टैक्स के एडवांटेज की। तो डायरेक्ट टैक्स क्या करता है, इक्वालिटी को प्रमोट करता है, क्योंकि डायरेक्ट टैक्स किस, किस काइंड ऑफ टैक्स रेट पे बेसिस है, Progressive टैक्स रेट पे। Progressive टैक्स रेट क्या कहता है, जैसे जैसे टैक्स बेस बढ़े वैसे वैसे टैक्स का अमाउंट बढ़ाइए, टैक्स का रेट बढ़ाइए, है ना। तो ये इक्वालिटी पे है, ये एबिलिटी टू पे प्रिंसिपल को फॉलो करता है, जितनी कैपेबिलिटी है उतना टैक्स दो, Canon of इक्विटी को फॉलो करता है, है ना। ये क्या करता है, सर्टेनिटी को प्रमोट करता है, अमाउंट सर्टेन होता है, आप इतना कमा रहे हो आप इतना टैक्स दोगे, आपकी इतनी वेल्थ है इतना टैक्स दोगे, तो सर्टेन अमाउंट होता है, इसमें अमाउंट सब चीज़ें फिक्स हैं, है ना, कब देना है, कितना देना है, कैसे देना है, तो सर्टेनिटी है यहाँ पे। इलास्टिसिटी है, है ना, कल को हमें इनकम बढ़ानी है, रेवेन्यू, गवर्नमेंट को रेवेन्यू बढ़ानी है, तो यहाँ पे ये, ये एक ऐसा सोर्स है, ये ऐसा टैक्स है जिससे वो बढ़ा सकता है, इसमें चांसेस हैं। हमने जो पहले बोला था कि 5 लाख वालों को 5% का टैक्स देना है, अब हमने कह दिया 5 लाख वालों को 10% का टैक्स देना है। तो यहाँ पे क्या है, फ्लेक्सिबिलिटी, इलास्टिसिटी है, इंक्रीज की जा सकती है, है ना। सेव टाइम एंड मनी, तो यहाँ पे क्या होता है, टाइम एंड मनी की सेविंग्स भी होती है, है ना। आपको पता है कि कब देना है, कब देना है, कैसे देना है, कितना अमाउंट देना है, तो वो सब क्लियर हो जाता है। यहाँ पे चीज़ें सब कुछ कंफर्म होती हैं। डीमेरिट्स किसके क्या हो गया, ऑनेस्टी का टैक्स है, मैं देना चाहूँगी तो ही दूंगी, अगर मैंने बताया ही नहीं, मैंने कहा ही नहीं कि मेरी इनकम होती है तो मैं टैक्स दूंगी नहीं, मैंने आईटीआर फाइल ही नहीं की तो मैं कोई टैक्स ही नहीं। तो ये किसका है, ऑनेस्टी का टैक्स है, डायरेक्ट टैक्स, है ना। इनकन्वीनियंट फॉर टैक्स पेयर, थोड़ा इनकन्वीनियंट होता है कि कितना अमाउंट देना है, कैलकुलेशन इसकी जो होती है, तो फिलहाल तो अभी तो टैक्स सिस्टम काफ़ी ज़्यादा, अ, क्लियर हो गया है, लेकिन बट, अ, स्टिल इसमें थोड़ी इनकन्वीनियंसी होती है अबाउट द कैलकुलेशन वगैरह, ठीक है। Possibility of evasion, evasion in the sense चोरी, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस इसकी होती है टैक्स चोरी की। हम अपना टैक्स, मुझे पता है कि मेरी अगर इतनी इनकम हो गई तो मुझे इतना टैक्स देना पड़ेगा, तो उस केस में क्या हो जाएगा, हम कोशिश ये करेंगे कि हम अपनी इनकम को कम दिखाएं जिससे हम पर टैक्स भी कम लगे। तो यहाँ टैक्स चोरी का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। इनकन्वीनियंस आप इस सेंस में भी समझ सकते हैं कि अगर मैं ज़्यादा कमाऊँगा तो मुझे ज़्यादा टैक्स पर पे करना पड़ेगा, तो ये थोड़ा सा कंफर्टेबल पोजीशन नहीं होती है ना कि मैं कमाऊँ ज़्यादा और कमाऊँ ज़्यादा कमा रहा हूँ तो ज़्यादा टैक्स दूँ, तो ये थोड़ा सा इनकन्वीनियंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी हो जाता है, ठीक। अब बात करते हैं इनडायरेक्ट टैक्स की। तो इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है? इनडायरेक्ट टैक्स जो होता है, tax which is not directly imposed on one person but paid partially or wholly by another another person. It means what, लगाया किसी और पे जाएगा और पे कोई और करेगा, है ना। हम जिस पर्सन पे डायरेक्टली इम्पोज करते हैं, एलिजिबल जो पर्सन होता है कि आपको टैक्स पे करना है, इम्पोजिंग किसी और पे हो रही है, लगाया किसी और पे जा रहा है, पर पे एक्चुअली पेमेंट जो मनी का रियल बर्डन है वो कोई और बियर करता है, ये इनडायरेक्ट टैक्स होता है। तो जो इस तरह के टैक्स सिस्टम होता है उसको शिफ्ट किया जाता है वन पर्सन टू अनदर। जैसे कि इसका एग्जाम्पल आप ऐसे समझ सकते हैं, जैसे प्रोड्यूसर है, प्रोड्यूसर के बाद होलसेलर आया, होलसेलर के बाद मिडिल मैन, मतलब होलसेलर के बाद रिटेलर आया, होलसेलर रिटेलर को आप मिडिल मैन कह सकते हैं। तो प्रोड्यूसर आया, मिडिल मैन आया और उसके बाद कस्टमर आया। तो हो गया क्या, टैक्स लगा प्रोड्यूसर पे, मिडिल मैन पे लगा, और जब बात आई कस्टमर की तो प्रोड्यूसर ने होलसेलर पे लगा के उसको रिसीव कर लिया, होलसेलर ने और रिटेलर ने, मिडिल मैन ने मतलब बेसिकली किससे रिसीव कर लिया, कस्टमर से रिसीव कर लिया। तो रियल बर्डन किस पे लगा, कस्टमर पे। तो टैक्स का जो अमाउंट है, टैक्स का जो बर्डन है वो एक शोल्डर से दूसरे शोल्डर पे शिफ्ट किया जा रहा है। गवर्नमेंट को कोई और दे रहा है लेकिन बियर पॉकेट से किसी और के जा रहा है, इसी को तो बोलते हैं टैक्स इंसिडेंस, ठीक है। तो इनडायरेक्ट टैक्स में क्या होता है, tax collected by intermediary from the person who bears the ultimate economic burden of tax. इसका मतलब हो गया कि जो इंटरमीडियरीज हो गए, मतलब होलसेलर रिटेलर जो हो गए, वो क्या करते हैं, वो आ, किसी से रिसीव कर लेते हैं, है ना, कलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कस्टमर, कस्टमर से उन्होंने कलेक्ट कर लिया, है ना, और कलेक्ट करने के बाद रियल बर्डन किस पे पड़ा, उस कस्टमर पे पड़ा, और इन गवर्नमेंट को किसने पे कर दिया, इन इंटरमीडियरीज ने, बाद में रिटर्न फाइल करके इंटरमीडियरीज ने पेमेंट कर दिया। तो गवर्नमेंट के तो कौन पे कर रहा है, प्रोड्यूसर्स पे कर रहे हैं, होलसेलर रिटेलर पे कर रहे हैं, लेकिन रियलिटी क्या है, रियलिटी वो बर्डन किस पे पड़ रही है, कस्टमर पे पड़ रही है। तो यहाँ पे शिफ्टिंग ऑफ टैक्स होता है, है ना। टैक्स इंसिडेंस और टैक्स इम्पैक्ट दोनों अलग अलग पर्सन पे पड़ता है, ठीक है, दैट इज इनडायरेक्ट टैक्स। तो इनडायरेक्ट टैक्स के एग्जाम्पल्स अगर लेते हैं तो जैसे जीएसटी है, goods and service tax, VAT है, एक्साइज ड्यूटी है, प्रोफेशनल टैक्स है, म्यूनिसिपल टैक्स है, कस्टम एंड ऑक्ट्राई ड्यूटीज़ है, एंटरटेनमेंट टैक्स है, ये सारे के सारे क्या कहलाते हैं, इनडायरेक्ट टैक्स के टाइप्स कहलाते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं non tax revenue. तो टैक्स पूरा हो गया। Non tax revenue में अगर बात करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि वो पब्लिक इनकम जो रिसीव की जाती है एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू, कमर्शियल इंटरप्राइजेस के थ्रू, गिफ्ट्स के थ्रू, है ना, ग्रांट्स के थ्रू, ये सब किस तरह जब गवर्नमेंट को इस तरह से इनकम आती है तो वो सारे के सारे non tax revenue कहलाते हैं। जिसमें एडमिनिस्ट्रेटिव रेवेन्यू हमने देखा कि फीस, जैसे कोर्ट में आपको फीस पे करनी पड़ रही है, पासपोर्ट की फीस देनी पड़ रही है, डीएल की फीस देनी पड़ रही है, लीकर परमिट लेना है उसकी फीस देनी पड़ रही है, तो इस तरह से जब आप पैसे कम, आपको जो इनकम आ रही है वो सब क्या कहलाएगी, एडमिनिस्ट्रेटिव रेवेन्यू कहलाएगी। फाइन्स एंड पेनल्टीज मैंने पहले ही बताया, जैसे आप कंपनी लॉ के जो नॉर्म्स हैं, कंपनीज एक्ट के नॉर्म्स को पूरा पूरा आपको करना है, आपने नहीं पूरा करा तो उसके लिए आपको पेनाल्टीज लगेगी। फेमा एक्ट के रूल्स हैं, आपने नहीं पूरे किए तो पेनाल्टीज लगेगी, राइट। इनकम टैक्स एक्ट के रूल्स हैं, आपने पूरे नहीं किए तो पेनाल्टीज लगेगी। आप नॉर्मल ट्रैफिक रूल फॉलो नहीं करते तो आप पे पेनाल्टीज लगेगी, फाइन लगेगी, तो उस समय पैसे आते हैं, वो हो गया। स्पेशल असेसमेंट और बेटरमेंट लेवी क्या होता है? देखिए स्पेशल असेसमेंट और बेटरमेंट लेवी क्या हो जाता है, ये एक स्पेशल तरीके का टैक्स सिस्टम है, स्पेशल टैक्स है, जो क्यों लिया जाता है? ये कहा जाता है कि अगर मैंने, मतलब गवर्नमेंट ने कुछ ऐसा काम किया जिससे पब्लिक का फ़ायदा हुआ, पब्लिक के प्रॉपर्टी की वैल्यू, बेसिकली ये जो टैक्स सिस्टम है वो लैंड वगैरह पे लगाया जाता है, इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ पे लगाया जाता है, मूवेबल प्रॉपर्टीज़ में नहीं लगाया जाता है। तो इसमें कहा जाता है कि गवर्नमेंट ने अगर कोई एक्सपेंडिचर किया और आपके इमूवेबल प्रॉपर्टीज़, जैसे मैंने माना लैंड, लैंड की वैल्यू बढ़ गई, तो जब लैंड की वैल्यू बढ़ गई हमारे एक्सपेंडिचर की वजह से, तो जो हमारी कॉस्टिंग आई है ना इस खर्चे को करने में, उसमें आप थोड़ा कंट्रीब्यूट कर दीजिए, क्योंकि आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ी है तो आप थोड़ा कंट्रीब्यूट हमें कर दीजिए। तो जब इस फॉर्म में हम आपसे कुछ पैसे चार्ज करते हैं तो उसी को कहते हैं स्पेशल असेसमेंट। फॉर एग्जाम्पल, आपकी एक प्रॉपर्टी थी, आपकी प्रॉपर्टी के बगल से हमने गैस लाइन बिछा दी, है ना, हमने क्या कर दिया, रोड लाइट वगैरह लगा दिया, है ना, हमने सीवर और ये सब लाइंस वगैरह बिछा दी। तो इस सब के आने की वजह से आपके, हमने हाईवे बनवा दिया, रोड बनवा दी वहाँ पे, तो आपके पर्टिकुलर उस प्रॉपर्टी की वैल्यू क्या हो गई, बढ़ गई। तो जब आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ गई तो गवर्नमेंट क्या करती है, इस केस में आपसे कुछ कंट्रीब्यूट करने की बात करती है, क्योंकि हमारे काम की वजह से आपके प्रॉपर्टी के पैसे बढ़ गए, तो आप थोड़ा सा कॉस्ट डिफरे करिए, कॉस्ट का कॉस्ट का बंटवारा कर लेते हैं ना, खर्चे जो हुए हैं उसमें थोड़ा सा आप भी पेमेंट कर दीजिए। तो जब इस तरह से चार्जेस लगाए जाते हैं तो उसको कहा जाता है स्पेशल असेसमेंट। स्पेशली ये चार्ज किया जा रहा है, स्पेशली असेस किया जा रहा है, या बेटरमेंट लेवी आपकी सुविधा के लिए किया गया तो इसलिए आपको इम्पोज किया जा रहा है। क्लियर है आपको? और नेक्स्ट क्या हो गया, पब्लिक और प्रॉफिट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेज। तो जो गवर्नमेंट की कंपनीज हैं, जैसे कि गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट हो गया है ना, रेलवे अगर अगर आप देख रहे हैं, या आप मेट्रो मेट्रोज देख रहे हैं, ये आप गवर्नमेंट बसेस देखते हैं, तो ये गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट है, इनसे तो कुछ रेवेन्यू आती है, इनसे इनकम जनरेट होती है, तो ये गवर्नमेंट की रेवेन्यू हो गई। गवर्नमेंट की जो कंपनीज़ हैं, नवरत्न कंपनीज़ के बारे में आप जान रहे हो, एनजीसी वगैरह, तो ये सब क्या हो गया, इनसे जो रेवेन्यू जनरेट हो गई वो गवर्नमेंट की रेवेन्यू हो गई। रेलवेज हो गया, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हो गया, तो ये सब public profit from public enterprises है। गिफ्ट्स एंड ग्रांट्स, सिंपल सी बात है कि अगर गवर्नमेंट को कोई गिफ्ट दे रहा है, वॉलंटरी कंट्रीब्यूट कर रहा है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है उसने वॉलंटरीली कुछ पैसे डोनेट कर दिए हैं गवर्नमेंट को, है ना। तो आप जैसे देखते हो कि जैसे कि उत्तराखंड में आया प्रॉब्लम आई है ना, जो भी या सुनामी का केस आता है, आया था, तो जब लोग इस तरह की प्रॉब्लम्स में या अर्थक्वेक्स में इस तरह से अपने आप से डोनेट करते हैं गवर्नमेंट को किसी पर्टिकुलर पर्पज़ के लिए, या ऐसे ही गवर्नमेंट को अपने लिए, जैसे आपको अगर याद हो तो गैस में, गैस का कनेक्शन के लिए जो आपको सब्सिडीज़ दी जाती थी, तो उसमें आपके लिए एक ऑप्शन दिया गया था कि आप अपनी सब्सिडीज़ छोड़िए, अगर आप इसके काबिल हैं तो सब्सिडी छोड़ दीजिए, मत लीजिए सब्सिडी। तो ये भी एक तरीके से काइंड ऑफ क्या हो गया कि हम आपसे आपसे एक तरीके से पैसे वापस ले रहे हैं, गिफ्ट आपसे हम डोनेट करवा रहे हैं, आप डोनेट कर दो, है ना, आपकी स्वेच्छा से वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन हो गया कि आप सब्सिडीज़ छोड़ रहे हो, आप नहीं लोगे सब्सिडीज़ को, तो वो रेवेन्यू का पार्ट बन जाएगी। तो ये वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन या गवर्नमेंट की कोई फॉरेन कंट्रीज़ ने किसी तरीके से कोई सहायता प्रोवाइड कर दी, फॉरेन मतलब कोई गवर्नमेंट फॉरेन कंट्रीज़ ने कोई सहायता दी है आपको, तो वो भी क्या होता है, आपके सोर्स ऑफ public revenue में आते हैं। तो आई होप ये पूरा आपको क्लियर हुआ होगा public revenue के सोर्सेज, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो wish you all the best, thank you so much.